अभी जब मैं रास्ते से आ रहा था तो मेरे एक दोस्त ने हमसे मजाग किया कि आपके भी मुबाइल फोन में पेगासस है हम गोले मेरे पास मुबाइल फोन ही नहीं है हमारा तो मुबाइल फोन पांच साल से पुलिस के पास है ये इस बात का जवाब नहीं दे रहे हैं कि ये इस देश के जज का इस देश के पत्रकारों का इस देश के सामाजिक कारिकरताओं का विपक्ष के नेताओं का छोड़ दीजे विपक्ष के नेताओं का अपने मंत्रियों की जासुसी करवा रहे हैं और कहते हैं कि इस पे संसद में चर्चा नहीं होगी बताईए संसद में अगर चर्चा नहीं होगी तो कहां पर चर्चा होगी और संसद में ये चर्चा क्यों नहीं करना चाहते हैं संसद में ये इसलिए नहीं चर्चा करना चाहते हैं कि अगर संसद में एक बार चर्चा होगी वो कहते हैं ना कि बात निकलेगी तो दूर तलग जाएगी संसद में अगर एक बार चर्चा होगी तो इस बात की भी चर्चा होगी कि 200 रुपये लीटर सरसो तेल क्यों बिक रहा है इस बात की भी चर्चा होगी कि 100 रुपय लीटर पेट्रोल क्यों बिक रहा है इस बात की भी चर्चा होगी कि 6 महीने से जादा हो गए है किसान आज भी दिल्ली की सीमाओं पर अपने फसल का डाम क्यों मांग रहे हैं इस बात की भी चर्चा होगी कि आप गोरोना का बहाना बना करके तमाम तरीके की जो वेलफेर स्कीम हैं जो राज्य की कल्यानकारी योजना हैं उसको आपने समाप कर दिया है और सरकार अपनी जिम्मेवारियों से लगातार भाग रही है आप मुझे एक बात बताईए सरकार ने कहा कि आपना में अगर किसी की जान जाएगी तो चार लाख रूपिया दिया जाएगा आप कहते हैं कि देश में आपना अधिनियम लागू है क्योंकि कोरोना जो है वो एक आपदा है तो कोरोना जब आपदा है तो कोरोना में मरने वाले लोगों को चार लाख रूपिया मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए और वही चार लाख रूपिया का गवन करने के लिए सरकार ये आकरा बताने के लिए चार चार उलाख रुपिया मुआपचा देना परेगा इसी लिए सरकार ने सबसे पहला बेमानी ये किया कि जिन लोगों की मौत कोरोना में हुई उनको कोरोना मौत गिनने के लिए तैयार नहीं है कोरोना वाइरस की बजल से हार्ट फेल हो गया क्योंकि अगर ऐसा कहेंगे तो उनको मौत चार चार लाख रुपिया जनता को देना परेगा ये कहते हैं कि जनता को देने के लिए हमारे पास पैसा नहीं है लेकिन साहब को उरने के लिए सारे आठ हजार करोड में हवाई जाहाच खड़ी दने के लिए इनके पास पैसा है ये इस देश की जंता को आप खोल करके समझना परेगा और इसलिए जब भी हम किसी अपने साथी को याद करते हैं जब हम उनको सरधांजली देते हैं तो हम इस बात का भी संकल्प लेते हैं कि हमारे चारों तरफ जो अराजकता भैली हुई है इस अराजकता का सवाल हम सरकार से पूछेंगे और इसका जवाब हम सरकार से लेगे